बेटे की लाश लेके जा रहे हो समशान घाट और अपने लिए नहीं सोचते कि जब बेटा जा सकता है हमसे पहले तो हम क्यों नहीं जा सकते मृत्यू को सदा सामने रखो तभी साधना कर सकोगे एक दिन भी मत सोचो कि कल भी हम रहेंगे जो करना है आज करो अभी करो पुरंत करो और अंतिम समय में मन का अटैच्मेंट जहां रहेगा मरने के बाद कुसी की प्राप्ति होगी हमने अनादिकाल से सबसे बड़ी एक गलती की अनन्त बार मानों देह मिला लेकिन और सब काम के लिए तो समय था शरीर संबन्धी काम के लिए शारीरिक उत्थान के लिए बहुत कुछ किया ब्या किया बच्चे किये धन कमाया कोठी बनाया अमा सारे जीवन शरीर के लिए किया और आत्मा के कल्यान के लिए उधार कर दिया अभी तो पढ़ रहे हैं फिर कल लेंगे पढ़ चुके अभी तो पढ़ाई खतम हुई है अभी तो जड़ा एंज्वाइमेंट का समय है साधिवादी करेंगे फिर भजन तो बुढ़ापे में होता है बुढ़ापा भी आ गया हा आ गया पेर अब करो न अभी जड़ा बच्चे छोटे-छोटे हैं अभी जड़ा तो क्या है बच्चे तुम्हारे बाप बनेंगे यह तो हमेशा तुम्हारे बच्चे ही रहेंगे और हमेशा तुम इनको बेवकूफी मानोगे क्योंकि तुम बाप हो अपने से काबिल तुम इनको तुम मान नहीं सकते तो कब करोगे और फिर तुम देख रहे हो एक ब्यक्ति पैड़ा हुआ रोया और मर गया एक एमे किया आई एस में आया कार से आ रहा था माबाप से मिलने रास्ते में अक्सिडेंट हो गया मर गया एक कि शादी हो रही थी छे भावरी हुई सातुई में चक्कर आया गिरा मर गया रोज देख रहे हो हाँ देख तो रहे लेकिन हम को ऐसा नहीं होगा क्यो तो तुमने क्या गारंटी लिखा रखी है तुमारा ऐसा नहीं होगा अच्छा नहीं भी होगा तुम सव बर्ष जी होगे दो सव बर्ष रमान लेते हैं लेकिन तुमारी जो आदत है परमार्थ संबंधी उधार करने की ऐसे ही करते रहोगे कर लेंगे कर लेंगे हम सब समझते हैं जो महराज जी समझाते हैं सब पता है हम कर लेंगे टाइम टूबल याद कर ले कोई इंगलाइंड को अमेरिका को कौन जहाज जाता है कई बज़े जाता है इससे सफर नहीं पूरा होगा सफर तो करना पड़ेगा तब पूरा होगा थियरी की नौलेज से भूख नहीं मिटेगी खाना बनाना पड़ेगा पाक शास्त्र के बड़े बिद्वान हो होम साइंस में पिएचिडी हो इससे खाना आप कैसे मिल जाएगा अपने आप साधना प्रेक्टिकल करना पड़ेगा कब करोगे महा प्रहलाद ने कहा था कहुमार आचरेत प्राग्यो धर्मान भागवतानिय साथ छे एक भागवत कुमार अवस्था से ही लग जाओ भगवान की ओर क्या पता जुआ वस्था ना हो है को ही जाना थी कश्याद्य मृत्य कालो भविष्यती अरे जिसके मामा भगवान स्री क्रिष्ण और बाप अर्जुन महा पुर्षों का दादा और ब्याह कराया बेदव्यास ने उसकी इस्त्री सोला बर्ष में बिधुआ हो गई अभिमन्नु मारा गया अर्जुन बैठे हैं कुछ नहीं कर सकते श्रीक्रिष्ण ब्रह्म बैठे हैं वो भी कुछ नहीं कर सकते जिसको जब जाना है जाएगा और कब जाना है यह पता नहीं हर समय सावधान रहो सावधान माने क्या आत्मा के कल्यान की बात सोचो शरीर का कल्यान तो कुट्टे बिल्ली गढ़े का भी हो रहा है उसके लिए भी थोड़ा समय दे दो ठीक है और दो रोटी का प्रबंद कर लो बस में चीज जो है आत्मा का कल्यान उसको तो तो मुधार करते जा रहे हो और जो नश्वर बस्तू है शरीर इसके लिए बड़ा टाइम है आप दस लाक जमा हो गया आप एक करोड हो गया आप दो करोड हो गया बेद कहता है नश्वश्व उपासीत कोही पुरुशस्व बेद कल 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 मत करो क्या पता काल कल को आने ही न दे रात में सोते सोते कितने लोग चले जए शरीर छोड़ कर सोते सोते बगल में बीबी सो रही है और पती चला गया और बीबी भी सो रही है जब बीबी ने उठकर के जगाया अरे उठों भाई कौन उठें उठों चला गया रोज देखते हो इतने अंधे हो अपने लिए क्यों नहीं मानते इस बात को बेटे की लाश लेके जा रहे हो समशान घाट और अपने लिए नहीं सोचते कि जब बेटा जा सकता है हमसे पहले तो हम क्यों नहीं जा सकते है कि मृत्यू को सदा सामने रखो तभी साधना कर सकोगे एक दिन भी मत सोचो कि कल भी हम रहेंगे जो करना है आज करो अभी करो तुरंत करो और अंतिम समय में मन का अटैच्मेंट जहां रहेगा मरने के बाद उसी की प्राप्ति होगी जैसे हमने पिता से प्यार किया खोब प्यार किया और मरने के बाद पिता पापकर्म के कारण कुट्टा बना हमको भी उसी कुट्टे का संतान बनना पड़ेगा जड़ भरत्चरी के परमहंस को हिरन बनना पड़ा मन उसी में था संसार में ड्यूटी करना है प्यार भगवान से करना है शुद्ध बस्तू से प्यार करोगे तो अंतहकरन शुद्ध होगा माया बद्ध से प्यार करोगे तुम अंता करण और गंदा होगा हो चाहे बाप हो चाहे मा हो चाहे बीबी हो चाहे पती हो चाहे बेटा हो कोई हो तो उधार नहीं करना है उधार बंद करो गमारी भाषा में भी दरजा एक में हमने पढ़ा था काल करे सो आज कर आज करे सो अब पल में परले होएगी फेर करेगा कब हमको अभी तक याद है ए दोहा हम लोग जानते हैं बहुत सो लोग जानते हैं लेकिन उसके इंपॉर्टेंस रियलाइज नहीं करते हैं रियलाइज करने में लापरवाही करते हैं जिस चीज की इंपॉर्टेंस अधिक रियलाइज करते हैं उसी को प्रेक्टिकल में अमल में लाते हैं और भगवत विशय को उधार कर देते हैं रावन ने लक्ष्मन को उपदेश दिया था बिटा देखो मैं ब्राह्मन हूँ चारो बेदों का बिद्वान हूँ और भगवान के लोग का पार्षद रहा हूँ मेरा उपदेश नोट करो भगवत विशय का काम तुरंत करो संसार के काम को नंबर दो कर दो नहीं तो उदार करते करते अनंत जन में बीते हैं आगे भी अनंत जन में बीतेंगे